Everyone welcome to Growskills आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास सेकंड के हिंदी सिलेबस के बारे में। क्लास सेकंड में टू पार्ट्स होते हैं, पार्ट वन और पार्ट टू। हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे पार्ट टू के बारे में, क्योंकि जो पार्ट वन होता है वो सभी स्कूल्स में अलग-अलग होता है। पार्ट वन में क्या होता है, पार्ट होते हैं या लेसन होते हैं जिसमें कुछ स्टोरीज होती हैं। स्टोरी से रिलेटेड उसमें आगे क्वेश्चन आंसर्स और बुक वर्क कराया जाता है। तो वो सभी स्कूल्स में अलग-अलग क्लासेस का अलग-अलग ही होता है, ठीक है। बट जो हमारा पार्ट टू होता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है सभी क्लासेस का और सभी स्कूल्स में। तो हम यहाँ पर वही डिस्कस करेंगे। तो पार्ट टू में होता है खंड के व्याकरण। व्याकरण का मतलब समझते ही हैं ग्रामर, ठीक है। तो उसमें फर्स्ट लेसन आता है हमारा भाषा और व्याकरण। इसमें भाषा और व्याकरण का इंट्रोडक्शन दिया जाता है। भाषा के बारे में सभी को पता है, भाषा क्या होती है, मौखिक और लिखित। तो उसके बारे में समझाया जाता है, जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है भाषा के रूप, मौखिक और लिखित। तो मौखिक का मतलब बोलकर और समझकर, लिखित का मतलब लिखकर और पढ़कर। तो यहाँ पे कुछ पिक्चर्स भी बताई गई हैं, पिक्चर्स के थ्रू हम उसको समझा सकते हैं। उसके बाद आता है वर्ण विचार। वर्ण विचार को हम फोनोलॉजी भी बोलते हैं। जैसे इसमें यहाँ पे वर्ण का मतलब है, जैसे दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। इंग्लिश में हम डिस्कस कर भी चुके हैं कई बार, वॉवल्स और कंसोनेंट्स। तो हिंदी में भी उनको सिखाया जाता है। उसके बाद आता है मात्राएं। मात्राएं कौन-कौन सी हो सकती हैं, जैसे अ, आ, ई, बड़ी ई, उ, ऊ। तो ये जो मात्राएं होती हैं इनको हम कैसे लिखते हैं, इस तरह से, छोटी ई, इधर बड़ी ई, ठीक है, उ, ऊ, इस टाइप से। तो ये जो मात्राएं होती हैं ये सब सिखाई जाती हैं। उसके बाद आता है शब्द और वाक्य। किसी भी पिक्चर से रिलेटेड कोई भी हमने चित्र दे दिया, उसका हमें शब्द बताना है, वो हम सिखाते हैं। इसके अलावा वाक्य, कई सारे शब्दों को मिलाकर उनको वाक्य बनाना सिखाया जाता है। जैसे यहाँ पर हम देख सकते हैं ये कुछ पिक्चर्स बनी हुई हैं, तो इस पिक्चर को देख के हम बता सकते हैं ना इसको, पंख, शंख, बंदर, हंस। तो बच्चों को शब्द बोलना और लिखना आना चाहिए, ठीक है। और जब शब्द बोलना लिखना आ जाता है उसके बाद उनके वाक्य भी सिखाए जाते हैं। उसके बाद आता है संज्ञा। संज्ञा की परिभाषा सिखाई जाती है। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को हम क्या बोलते हैं, संज्ञा बोलते हैं। जैसे राम, किताब, दिल्ली, आगरा, ठीक है, ये सब संज्ञा के अंदर आते हैं। जैसे यहाँ पर मैंने यहाँ पर देखिए, इसमें वस्तु वस्तु के एग्ज़ाम्पल दे रखे हैं, टीवी, घड़ी, गेंद, केला, ऐसे यहाँ पे स्थान के मंदिर, मस्जिद, विद्यालय, ठीक है? अवस्था में लंबाई, ऊंचाई, उसके बाद भाव, प्रसन्नता, निराशा, ठीक है? तो ये सभी क्या हो गए हमारे? संज्ञा हो गए। संज्ञा के अलग अलग भेद भी सिखाए जाते हैं, जिसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, इसके अलावा भाववाचक संज्ञा। तो इन सब के बारे में भी बताया जाता है। उसके बाद आता है लिंग। लिंग का मतलब क्या होता है? जेंडर, ठीक है? जैसे स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। जैसे अध्यापक, अध्यापिका, ऊँट, ऊँटनी, कुत्ता, कुतिया, गायक, गायिका, गुड्डा, गुड़िया, घोड़ा, घोड़ी। तो ये सब क्या है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। तो इस तरह से बच्चों को बताया जाता है पुल्लिंग और स्त्रीलिंग में क्या डिफरेंस है और उनको कैसे लिखा जाता है। उसके बाद आता है वचन। वचन का मतलब होता है, वचन को हम बोलते हैं नंबर। नंबर में भी काइंड्स होते हैं, एक वचन और बहुवचन। अब इसको कैसे समझेंगे? जैसे यहाँ पर लड़का लड़के, लड़की लड़कियाँ, बच्चा बच्चे, टोपी टोपियाँ। तो ये क्या है? इधर वाले एक वचन है, उधर वाले बहुवचन है। तो ये भी हमें अंतर पता होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है सेंटेंस बनाते वक्त, जैसे यहाँ पर हमने एग्जाम्पल लेते हैं, एक लड़की पढ़ रही है, तो ये एक लड़की है, एक वचन है। अगर हम कई सारी लड़कियों के बारे में बात करेंगे तो हम क्या ये लिख पाएँगे? नहीं, हम क्या लिखेंगे? लड़कियाँ पढ़ रही हैं। तो इसलिए हम बहुवचन को समझते हैं। उसके बाद आता है सर्वनाम। सर्वनाम क्या होता है? जो शब्द संज्ञा के स्थान पर लगाए जाते हैं उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे यहाँ पर पर्सनल प्रोनाउन मैं, हम, तुम, वह, वे, आप। निश्चयवाचक यह, ये, वह, वे। अनिश्चय कोई, कुछ। संबंधवाचक जो, जैसा, वैसा। प्रश्नवाचक कौन, क्या, किसे, किसको। तो इस तरह के जितने भी होते हैं ये सब क्या होते हैं? सर्वनाम कहलाते हैं। नेक्स्ट है विशेषण। विशेषण में क्या होता है? जो शब्द संज्ञा की संज्ञा की विशेषता को बताते हैं, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, उसे हम विशेषण कहते हैं। जैसे तीन लड़के खेल रहे हैं, सुंदर तितली फूल पर बैठी है। तितली कैसी है? सुंदर है। तो ये क्या हो गया? विशेषण। मोटी औरत जा रही है, कौन? मोटी। तो ये हो गया हमारा औरत की विशेषता बताई जा रही है, ठीक है। तो ये सब क्या होते हैं? विशेषण होते हैं। उसके बाद आता है क्रिया।
क्रिया में क्या होता है? क्रिया का मतलब होता है वर्ब, यानी कि जो भी हम एक्शन करते हैं पूरे दिन में, बोलना, हंसना, खेलना, कूदना, ठीक है, तो ये सब हमारे क्या होती है? क्रिया होती हैं। जैसे यहाँ पर नेहा नाच रही है, तो ये भी एक तरह की क्या है? क्रिया है। दादाजी कहानी सुना रहे हैं, पिताजी समाचार सुन रहे हैं, बिल्ली दूध पी रही है, तो ये सब क्या है? क्रिया है। उसके बाद आता है पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द का मतलब होता है जिसके मतलब कोई एक शब्द है उसके हम तीन अर्थ निकाल सकें जो हमारे सेम होते हैं, उनको हम पर्यायवाची कहते हैं। जैसे आकाश का नभ, गगन, अंबर, आसमान, तो इन सभी का अर्थ क्या है? सेम है। आकाश को ही हम नभ, गगन, अंबर और आसमान कहते हैं। आँख, नेत्र, लोचन, नयन, अक्षी, तो ये सब बच्चों को लर्न कराए जाते हैं। उसके बाद आता है खंड ख रचना। रचना मीन्स कंपोजिशन। अब यहाँ पर बात आती है क्या क्या होते हैं वो। पत्र लेखन, सबसे पहले यहाँ पर होता है पत्र लेखन। बच्चों को पत्र लिखना सिखाया जाता है, जिसमें बहुत ही आसान लैंग्वेज में उनको बताया जाता है कि हम कैसे पत्र लिखते हैं। उसके बाद कहानी लेखन, किसी भी टॉपिक पर कहानी सिखाई जाती है। उसके अलावा निबंध लेखन, निबंध कराए जाते हैं, बहुत इजी इजी स्टार्टिंग में कराए जाते हैं, जैसे गाय का निबंध लिखो, मेरा विद्यालय पर निबंध लिखो, ठीक है। उसके अलावा चित्र लेखन, चित्र लेखन क्या होता है? जैसे यहाँ पर एक चित्र बना हुआ है तो हम इसमें पिक्चर को देखकर बता सकते हैं कि क्या हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम जैसे जैसे हमें दिखाई देगा वैसे वैसे हम उसको लिखते जाएंगे। जैसे एक मैदान में तीन बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है, एग्जाम्पल लेके मैं बता रही हूँ। और एक बच्चे ने पिचकारी ले रखी है और वो तीनों ही बच्चे आपस में होली खेल रहे हैं, रंगों से खेल रहे हैं। तो ये सब क्या है? पिक्चर कंपोजिशन बोलते हैं इसको, या चित्र लेखन बोलते हैं। तो अपनी ही लैंग्वेज में उसको लिखना होता है। सो फ्रेंड्स, ये थी क्लास सेकंड का hindi syllabus. वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।